जी हां दोस्तों, आप देखना शुरू कर चुके हैं India versus Australia one day series special. जी हां दोस्तों, आपको बता दें पहला वनडे नहीं खेलेंगे कप्तान Rohit Sharma. Rohit Sharma की जगह Hardik Pandya पहले वनडे में कप्तानी करेंगे और Hardik Pandya ने चुन ली है अपनी प्लेइंग इलेवन। गिल के साथ ओपनिंग करेगा ये बल्लेबाज, हार्दिक ने बताया है नाम।
तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।
जी हां दोस्तों, आपको बता दें कप्तान Hardik Pandya ने पुष्टि कर दी है कि Ishan Kishan के साथ फॉर्म में चल रहे Shubman Gill ही पारी की शुरुआत करेंगे। जी हां दोस्तों, आपको बताते चलें भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच शुक्रवार को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में तीन मैचों की वनडे सीरीज की शुरुआत होगी। पहला वनडे की प्लेइंग इलेवन को लेकर Hardik Pandya ने ओपनिंग जोड़ी का कंफ्यूजन दूर कर दिया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में पत्रकारों से बात करते हुए कार्यवाहक कप्तान Hardik Pandya ने पुष्टि की है कि Ishan Kishan फॉर्म में चल रहे हैं और Shubman Gill के साथ पारी की शुरुआत ईशान ही करेंगे।
अरे ओ सांभा, कितना इनाम रखे है सरकार हम पर।
जी हां दोस्तों, आपको बता दें पांड्या ने कहा है कि ईशान और शुभमन की पारी शुरुआत करेंगे। पिच विकेट साल भर ऐसा ही दिखता है। मैं यहां लगभग सात साल से खेल रहा हूं। ये हमारे लिए बहुत चुनौतीपूर्ण होने वाला है क्योंकि ये विकेट दोनों पक्षों के लिए समान अवसर प्रदान करेगा।
डेढ़ सौ रुपया देगा।
जी हां दोस्तों, Hardik Pandya ने कहा है कि हमें थोड़ा बहुत बहादुर बनने की ज़रूरत है और हमें आत्मनिर्भर बनने की ज़्यादा आवश्यकता है। Hardik Pandya ने कहा है कि मुझे लगता है कि हमने कुछ नया करने की कोशिश की है, हम थोड़ा बहुत बहादुर बनने की कोशिश करेंगे। मुझे लगता है कि पिछली कुछ सीरीज़ में हमने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है। ये सभी द्विपक्षीय मैच जितने जि, जितने हमारे लिए महत्वपूर्ण थे उतने ही हमारे लिए चुनौतीपूर्ण भी थे। हमने उतने ही करीब उन पहुँच उनसे सीखा है। खुलकर कहूँ तो एकमात्र यही तरीका है जिससे हम सीख सकते हैं और आई सी सी की बड़ी टूर्नामेंटों के दबाव में खेलना शुरू कर सकते हैं।
जो डर गया समझो मर गया।
जी हां दोस्तों, आगे Hardik Pandya ने कहा है कि हालांकि हमें इसे अभी खेलने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अतीत अतीत होता है, उससे हम सीख कर अपने वर्तमान को सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
जी हां दोस्तों, आपको बताते चलें Ishan Kishan के साथ Shubman Gill ही ओपनिंग करेंगे तो KL Rahul की जगह कैसे मिल पाएगी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें Ishan Kishan ओपनिंग करने के बाद अब ये सवाल खड़ा हो गया है कि क्या KL Rahul को प्लेइंग इलेवन में जगह मिल पाएगी या नहीं। टीम इंडिया के पास मिडिल ऑर्डर में जैसे सूर्य कुमार यादव, Ravindra Jadeja, Axar Patel, Washington Sundar जैसे विकल्पों के साथ खुद कप्तान Hardik Pandya भी मौजूद हैं। ऐसे में क्या KL Rahul का जगह मिलना मुमकिन है, ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा।
<laughs>
जी हाँ दोस्तों, आपको ध्यान दिला लें कि KL Rahul को अपनी फॉर्म साबित करने के एक और मिल पाता है या नहीं। भारत इस वक्त एक सौ चौदह की रेटिंग के साथ फिलहाल वनडे रैंकिंग में टॉप पर है, वहीं ऑस्ट्रेलिया एक सौ बारह की रेटिंग के साथ दूसरे स्थान पर मौजूद है। जी हाँ दोस्तों, ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि KL Rahul को प्लेइंग इलेवन में जगह मिल पाती है या नहीं। अपनी प्यारी सलाह हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और जी हाँ दोस्तों, आपको क्या लगता है कि भारत Hardik Pandya की कप्तानी में क्या ऑस्ट्रेलिया को पहला वनडे जीत पाएगी या नहीं? अपनी प्यारी सलाह कमेंट में जरूर बताइएगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब जरूर किए। जी हाँ दोस्तों, अपना बहुमूल्य समय देते हुए वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद।